फास्टेस्ट cricket score updates
या सबसे डिटेल्ड स्टैट्स,
cricket के अंदर बाहर की खबरें, सबसे एक्यूरेट एनालिसिस।
या हेल्दी डिबेट्स,
या फैंस का क्रेज,
सबके लिए एक ही प्लेटफॉर्म।
क्योंकि cricket मतलब CricketNext. नमस्ते, जय हिंद। Cricket मतलब CricketNext और मैं Anand Narasimhan इस मंच पर आपके लिए एक और लेकर आया हूं अध्याय Statschat का। आज Statschat में हम बात करेंगे उस व्यक्ति की जिसको कई लोग मानते हैं कि मॉडर्न डे cricket में इस जैसा खिलाड़ी नहीं है। मैंने इनको बहुत करीब से देखा है जब ये बस इंटरनेशनल सीन में आए थे अंडर 19 वर्ल्ड कप जीतने के बाद, और फिर नेशनल टीम में इन्होंने एंट्री की थी और एक वाइल्ड साइड मैंने इनका देखा है, इररेवरेंट साइड देखा है। और उसके बाद पिछले 15 सालों में जिस तरह से इन्होंने अपने आप को ढाला है और जिस तरह से इन्होंने आगे बढ़कर एक एक लेवल पर नए नए मानक सिद्ध किए हैं, इनको नमस्ते और सैल्यूट बनता है, क्योंकि ये करने के लिए बहुत ज़्यादा विल पावर, दृढ़ शक्ति, दृढ़ निश्चय, इसकी बहुत आवश्यकता होती है। और ये उन्होंने दिखाई है, इच्छा शक्ति और दृढ़ निश्चय, ये दोनों चीज़ें उन्होंने दिखाई। हम बात कर रहे हैं the one and only Virat Kohli की। Virat Kohli ने बड़े लंबे अरसे के बाद, आंकड़े कहते हैं 3 साल 41 पारियों के बाद इन्होंने शतक जड़ा था, और वो शतक आखिरी टेस्ट में जड़ा था अहमदाबाद में। और क्या शतक जड़ा! ये शतक उनका सेवेंटी फिफ्थ इंटरनेशनल सेंचुरी था, पचहत्तरवां इंटरनेशनल 100 अक्रॉस फॉर्मेट्स आप देखें तो। अगर कोई खिलाड़ी है जो आज भी ये काबिलियत रखता है कि सचिन तेंदुलकर के 100 इंटरनेशनल हंड्रेड्स को के रिकॉर्ड को पार कर जाए, वो यही है, Virat Kohli है। अगर कोई खिलाड़ी है जिसमें आज भी मैं मानता हूं ये क्षमता है कि 50,000 इंटरनेशनल रन्स वो बना सकते हैं, तो वो Virat Kohli है। एक खिलाड़ी है जो 3 साल ना चलने के बावजूद भी अगर आप टेस्ट लिखें, टीम लिखें, टेस्ट टीम, तो आप उसको उनका नाम पहले लिखेंगे, ओडीआई में उनका नाम पहले लिखेंगे, वो खिलाड़ी Virat Kohli है। कई लोग हैं जिनको लगता है कि इनसे कप्तानी नहीं छीननी चाहिए थी, कई लोग हैं जिनको लगता है कि Virat Kohli is past his prime, कई लोगों को लगता है कि हो गया, इनका एक गोल्डन पीरियड था, वो गोल्डन पीरियड उसको वो पार कर चुके हैं। लेकिन कई लोग ये देखते हैं कि खिलाड़ी के रन को मत देखो, उसके एटीट्यूड को देखो, उसकी भूख को देखो, क्या आज भी उसमें वही भूख है, वही चाह है, वही ललक है cricket खेलने के लिए, और जब तक वो है तो बिल्कुल। और क्या खिलाड़ी आज भी चुस्त है, मुस्तैद है, इंडियन टीम में या टीम में या दुनिया में सबसे फिटेस्ट खिलाड़ियों में माना जाता है, तो वहां भी Virat Kohli सब जगह टिक मार्क होता है उनका। चलिए देखते हैं Virat Kohli के करियर में हमने इस बार Statschat के अध्याय में देखना चाहा कि Virat Kohli कब चमकते हैं।
Virat Kohli के कंधों पर भारत ने कितनी कामयाबी पाई है, कामयाबी के कितने पायदान चढ़ा है, सीढ़ियां चढ़ा है भारत। और एक और बात, क्या Virat Kohli प्रेशर सिचुएशन में, क्रंच सिचुएशन में रेवल करते हैं? क्या उनसे कप्तानी छीनना सही था या गलत था? उन्होंने कप्तानी दे दी, लेकिन माहौल ऐसा बना गया कि आप छोड़ दो भाई। लेकिन क्या Virat Kohli की बेस्ट परफॉर्मेंसेस बतौर कप्तान हुई हैं, जब सबसे ज़्यादा उनमें उनके ऊपर प्रेशर और एक्सपेक्टेशंस था, वेट ऑफ एक्सपेक्टेशंस कि डिलीवर करना पड़ेगा, लीड फ्रॉम द फ्रंट करना पड़ेगा। चलिए देखते हैं आंकड़े क्या कहते हैं। Virat Kohli की अट्ठाईसवीं टेस्ट सेंचुरी आई इकतालीस इनिंग्स के बाद। ये सबसे बड़ा गैप है दो सेंचुरीज के बीच में। इससे पहले का गैप था 11 इनिंग्स का between the eleventh and twelfth century. With the twenty eight century, जो 28वीं सेंचुरी Virat Kohli ने लगाई, उसके साथ वो ऑस्ट्रेलिया के एलन बॉर्डर से आगे निकल गए और दक्षिण अफ्रीका के ग्रैम स्मिथ से भी आगे निकल गए in the all time list of century scorers in test. और इनकी इस टेस्ट की वजह, इस सेंचुरी की वजह से ही, और जिस तरह से उन्होंने अपनी इनिंग को संभाला, ढाला और टाइम के लिए खेले, इसी की वजह से भारत ने 571 बनाए भी। अक्षर पटेल का योगदान था, lower order, lower middle order ने उनका साथ भी दिया, बात वो तो मानना पड़ेगा, चाहे वो श्रीकर भरत हो, अक्षर पटेल हो, लेकिन Virat Kohli की वजह से ही भारत ऐसी स्थिति में पहुंचा कि वो आखिरी टेस्ट हारेगा नहीं, और बात इसकी इसी वजह से सीरीज 2-1 से जीत गया। अब आके देखते हैं कि भाई बाकी खिलाड़ियों के बनिस्बत Virat Kohli अक्रॉस फॉर्मेट्स जब टीम को जिताने की बात होती है तो इनका कंट्रीब्यूशन कितना रहता है, भारत की सफलता और Virat Kohli का अच्छा खेलना, ये कितना एक दूसरे से मैच करते हैं, कंपेयर करते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। एक स्टैट्स ये है, इनको 20 player of the series awards मिले हैं अपने करियर में। 20 player of the series awards, यानी 20 सीरीज जो भारत ने खेली है अक्रॉस फॉर्मेट्स, उसमें ये मैन ऑफ द सीरीज रहे। इसी से आप सोच सकते हैं कि इनका योगदान बल्ले से कितना है भारत के लिए, और ये दुनिया में किसी भी प्लेयर के लिए सबसे हाईएस्ट है। कोई भी खिलाड़ी दुनिया में वर्ल्ड cricket में ऐसा कोई नहीं है जिसने आज तक 20 player of the series awards जीती हों Virat Kohli के अलावा। तो आप सोच लीजिए। अब Virat Kohli ने टेस्ट डेब्यू कब किया? जून 2011 में। 108 मैच खेले हैं, एक सौ तिरासी इनिंग खेले हैं, 8416 रन बनाए हैं, दो सौ चौवन इनका हाईएस्ट स्कोर है, एवरेज इनका है 48.9, यानी करीब 49, यानी क्लोज टू 50। अब अब एवरेज इनका एवरेज है पार स्कोर अगर टेस्ट cricket में देखा जाए तो उस लेवल पे जहां पे ये बैटिंग करते हैं। ओडीआई cricket अगस्त 2008 में इन्होंने डेब्यू किया था, दो सौ इकहत्तर ओडीआईज खेली है, इनका औसत है सत्तावन दशमलव छः नौ, हाईएस्ट स्कोर है 183। 4600 इन्होंने ओडीआईज में जड़े हैं, चौंसठ हाफ सेंचुरीज। टेस्ट cricket में 28वीं टेस्ट सेंचुरी अभी अहमदाबाद में हुई, 28 इन्होंने अर्धशतक भी जड़े हैं।
टी ट्वेंटी cricket में सैंतीस फिफ्टी और एक हंड्रेड इन्होंने जड़े हैं, औसत है बावन दशमलव सात। तो आप देख रहे हैं अराउंड फिफ्टी या प्लस फिफ्टी, ये इनका परफॉर्मेंस है अक्रॉस फॉर्मेट्स। काबिल तारीफ है कि नहीं? पचास के करीब इनका आंकड़ा है, फोर्टी नाइन का इनका एवरेज है टेस्ट करियर में एक सौ आठ टेस्ट के बाद। ओडीआईज में फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स, दो सौ इकहत्तर ओडीआईज के बाद और एक सौ पंद्रह टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स के बाद इनका औसत बावन दशमलव सात है टी ट्वेंटीज में भी। तो आप सोच लीजिए किस तरीके के ये रन स्कोरिंग मशीन रहे हैं। अब कई सारी बातें हैं, Virat Kohli कौन सी इनिंग में बेहतर करते हैं? अमूमन आप देखते हैं कि सारे प्लेयर्स जब बैटिंग फर्स्ट होता है तब अच्छा खेलते हैं। Virat Kohli की एक खासियत है कि बैटिंग सेकंड, बैटिंग लास्ट, इसमें इन्होंने बहुत बढ़िया खेल प्रदर्शन किया है। देखिए आंकड़े क्या कहते हैं, इन्होंने फर्स्ट इनिंग्स में दो हज़ार नौ सौ बारह रन बनाए। टोटल टेस्ट के जो इनके स्कोर हैं आठ हज़ार रन जो इन्होंने बनाए हैं, अगर उनको देखें टेस्ट में इन्होंने टोटल आठ हज़ार चार सौ सोलह रन बनाए। फर्स्ट इनिंग्स में दो हज़ार नौ सौ बारह, सेकेंड इनिंग्स में दो हज़ार नौ सौ चौबीस, थर्ड इनिंग में फिफ्टीन नाइंटी वन और लास्ट में नाइन एटी वन। तो सेकंड इनिंग्स में इनका एवरेज भी अड़सठ का रहा है और पंद्रह शतक इन्होंने बैटिंग सेकंड सेकंड इनिंग्स में इन्होंने जड़े हैं एक टेस्ट मैच की। अगर ओडीआईज में देखें तो he is the second fastest to five thousand, second fastest to six thousand runs in ODIs, second fastest to seven thousand runs in ODIs, but he is the fastest to eight thousand runs, nine thousand runs, ten thousand runs, eleven thousand runs, twelve thousand runs. ODIs में इनके मुकाबले का कोई नहीं है जिस पेस पे ये रन बना रहे हैं और माइलस्टोन्स मानक जैसे सिद्ध कर रहे हैं, जिस स्पीड से ये सिद्ध कर रहे हैं, अचीव कर रहे हैं। टी ट्वेंटी में third fastest to two thousand runs, third fastest to two thousand one runs, two thousand five hundred runs, लेकिन he is the fastest to three thousand runs in T twenty cricket and the fastest to three thousand five hundred runs in T twenty cricket. तो आप देखिए कि Virat Kohli का किसी भी लेवल पे आप उनको देखें तो जिस तरीके की इनकी परफॉर्मेंस है, सैल्यूट करना पड़ेगा, काबिल तारीफ है। Virat Kohli की टेस्ट में average moved into the forties in his tenth test itself. अपने दसवें टेस्ट में ही इनका चालीस का एवरेज हो चुका था और फिर फिफ्टियथ टेस्ट फिफ्टी के पास पचास के करीब इनका आंकड़ा बावनवें टेस्ट में पहुंच गए थे ये, with a double ten against England. फिर इनका करियर हाई था एवरेज का 55.1 इन अक्टूबर 2019, जब उन्होंने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ सेंचुरी जड़ी थी उसके बाद। लेकिन उसके बाद इनका एवरेज जो है 55 से गिर के 50 से गिर के अब मार्च 2022 में, क्योंकि तीन साल इनका रन ड्राउट था तो ये एवरेज खिसक गया। अब वो वापस बढ़ा है, लेकिन आज भी इनका एवरेज 48 से नीचे कभी नहीं गया। एक प्लेयर का फॉर्म खराब चल रहा है फिर भी उसका एवरेज 48 से नीचे नहीं गया। तो आप सोचिए हमारे दिमाग में, मेरे और आपके दिमाग में Virat Kohli के लिए हमारी एक्सपेक्टेशन क्या है।
कि बाकी से 30 40 कम से कम 40 तो बना हम उम्मीद करते हैं, इनसे है कि कम से कम 50 बना, 50 बना लिया तो 100 बना। ये एक्सपेक्टेशन हम उनसे रखते हैं, लेकिन वो खुद अपने से भी रखते हैं कि अगर मेरी आंखें I have got my eye in और मैं 50 बना रहा हूं तो मैं 150 भी बना सकता हूं। ये उनकी सोच है, इसीलिए मैं उनका कायल हूं। ओडीआईज में अगर देखें तो Virat Kohli का average moved into the forties in his fourteenth ODI. चौदहवें ओडीआई में उनका 40 का आंकड़ा हो गया था और फिर 50 का आंकड़ा 18वें ओडीआई में हो गया। अगले चार ओडीआई में उन्होंने इतने रन बनाए कि ओवरऑल एवरेज ही 10% ऊपर चला गया। आठ, लेकिन उसके बाद 28वें ओडीआई में वो फिर से 40 के नीचे गया, that he had a slump in that form. फिर से अक्टूबर 2011 के बाद वो फिर से ऊपर उठ गए, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सेंचुरी बनाई थी और 115वां इनका ओडीआई था और ये फिफ्टीज़ में चले गए। उसके बाद से कभी ये 50 से नीचे इनका ओडीआई में एवरेज नहीं नीचे गिरा है। अगस्त 2019 में इनका एवरेज एक करियर हाई 60.31 तक चला गया था जब इन्होंने वेस्ट इंडीज के खिलाफ सेंचुरी मारी थी। कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि एक पीरियड था जब ये बहुत बढ़िया स्कोर कर रहे थे और शायद अगर कोविड की वजह से इंटरप्शन नहीं आते, cricket कम नहीं होती और इनका गेम से नज़र नहीं हटती, तो शायद इनकी रन स्कोरिंग एबिलिटी फिर से पिक कर जाती बहुत जल्दी, ये तीन साल का गैप ना होता। कहीं ना कहीं आंकड़े इसी तरह इशारा करते हैं। His T twenty average also has been very consistent. He's averaged over 40 since April 2014. अप्रैल 2014 से लेकर इनका टी ट्वेंटीज में एवरेज 40 के ऊपर रहा है। ये एवरेज 50 क्रॉस कर गया मार्च 2016 में और 50 के ऊपर ही रहा है मेजॉरिटी ऑफ द पीरियड तब तक। करियर हाई इनका टी ट्वेंटी में एवरेज 58.6 था, पार स्कोर 30 है टी ट्वेंटीज में और इनका एवरेज 58.6 है। वो उन्होंने 89 बनाया था वेस्ट इंडीज के खिलाफ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। आज Virat Kohli की हाईएस्ट बैटिंग एवरेज है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में 52.73। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि Virat Kohli में भी बहुत cricket है, लेकिन इर्द गिर्द माहौल आसपास का कैसा है और कैप्टनसी छोड़ देना, जबकि आज भी वो रन बना रहे हैं। बहुत बड़ा कॉल है इनका। Virat Kohli average 60.05 in India in test. Outside Australia, he's been his favorite hunting. Uh, outside India, Australia has been his favorite hunting place. इनका बेस्ट ओवरसीज एवरेज चौवन दशमलव जीरो आठ का है, वो भी ऑस्ट्रेलिया में, और सबसे ज़्यादा ओवरसीज सेंचुरीज भी इन्होंने ऑस्ट्रेलिया में लगाई हैं, छः टेस्ट cricket में। एटलीस्ट वन सेंचुरी इन्होंने हर टेस्ट वेन्यू पे लगाई है, बांग्लादेश को छोड़कर। दुनिया के हर टेस्ट वेन्यू में इन्होंने एक सेंचुरी जड़ी है, एक बांग्लादेश को छोड़कर। इंटरेस्टिंगली इनके पास 50 प्लस स्कोर बांग्लादेश में नहीं है। बांग्लादेश में तीन टेस्ट ये खेले हैं, वहां इनका एवरेज 14.75 है। बड़ी गजब की इंटरेस्टिंग बात है कि कहीं ना कहीं हर प्लेयर का एक अकिलीज हील होता है। इनका वीक स्पॉट बांग्लादेश है, जहां इनका परफॉर्मेंस टेस्ट cricket में बढ़िया नहीं रहा।
ओडीआईज में इनका कोई सानी नहीं है, ऑल टाइम ग्रेट्स में ये शुमार होते हैं, बाय डिफॉल्ट ये वॉक इन करते हैं। इनका एवरेज छह छिहत्तर दशमलव तीन आठ है दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ, और इनका एवरेज बांग्लादेश, जिम्बाब्वे और वेस्ट इंडीज में भारत से बेहतर है, भारत से बेहतर है। Kohli has the most number of 50 plus scores in England, लेकिन वहां उन्होंने सिर्फ एक सेंचुरी जड़ी है। And he is at least one ODI century in all the venues, at least one ODI century in all the venues. सोचिए इस आदमी में क्या क्षमता है, कैसी बल्लेबाजी करते हैं ये। बड़े मज़ेदार ये आंकड़े हैं जो निकल के आए हैं। टी ट्वेंटीज में इनका एवरेज टी ट्वेंटी में बांग्लादेश में अच्छा है, ऑस्ट्रेलिया, यूएई और श्रीलंका में भी बहुत अच्छा है भारत के मुकाबले। तो बांग्लादेश में shorter version of the game में बढ़िया करते हैं, टेस्ट cricket में थोड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं। बट Kohli की बेस्ट स्ट्राइक रेट भारत में है 148.27 की इन टी ट्वेंटीज और वेस्ट इंडीज में 141.77। उनकी नौ हाफ सेंचुरीज हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में, बताइए कहाँ जड़ी हैं? आउटसाइड इंडिया नौ हाफ सेंचुरीज ये उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में जड़ी है। तो अगर आप देखें Virat Kohli के परफॉर्मेंस को, तो कोई रीज़न नहीं बनता कि ये ऑल थ्री फॉर्मेट्स ना खेलें। सवाल ये था कि बतौर captain Virat Kohli better player हैं या एज अ बैट्समैन ओनली। अब ये रिकॉर्ड देखिए, 2014 से 2022 ये कैप्टन थे, उस वक्त इन्होंने अड़सठ मैच खेले हैं और कप्तानी भी की है, जिसमें इन्होंने 5864 रन बनाए हैं चौवन दशमलव आठ के औसत से। जबकि जब वो कैप्टन नहीं थे तब 40 टेस्ट मैच खेले हैं, उनका एवरेज है 39.26। तो कप्तानी हटी और परफॉर्मेंस ड्रॉप, ये आंकड़े दिखा रहे हैं। ये पिछले आठ नौ साल का मैं आपको आंकड़ा दिखा रहा हूं। ओडीआईज में 2013 से 2021 के बीच में जब वो कैप्टन थे तब उनका औसत है 72.65, और जब वो नॉट एज captain खेलते हैं, उन्होंने एक सौ छिहत्तर मैचेस ऐसे खेले हैं जब वो कैप्टन नहीं थे ओडीआईज में, तब उनका एवरेज है 50.06। तो आप देख रहे हैं जैसे ही इनके कंधों पर बोझ रख दिया जाता है, ये गाड़ी और तेज भगती है Virat Kohli की। जैसे ही बोझ रखा कप्तानी का, बल्ला चलने लगा और ज़्यादा बेहतर चल रहा है। ऐसा नहीं है कि बल्ला नहीं चलता, लेकिन कप्तानी के बोझ के साथ बेहतर चल रहा है। आप आगे देखिए, स्कोर ऑफ 50 और मोर जब भारत की जीत हुई है या मैच टाई हुआ है एज कैप्टन, Virat Kohli का विन परसेंटेज दुनिया में और किसी कप्तान से बेहतर है।
रिकी पॉन्टिंग ने एक सौ सड़सठ मैच जीते हैं विथ 50 प्लस स्कोर्स बासठ हैं, तो नंबर उनका बड़ा है लेकिन परसेंटेज 37 परसेंट है। वहीं Virat Kohli का छियासठ मैचों में 38 उन्होंने 50 प्लस स्कोर्स जड़े हैं, तो 58 परसेंट इनका 50 प्लस स्कोर्स है in matches that India has won और टाइड। तो आप परफॉर्मेंस देखिए। अब यही रन चेस की बात करें तो ये नंबर फिर से 56 परसेंट कन्वर्जन रेट है। 36 matches 20 times he scored 50 plus, यानी चेज में भी ये बढ़िया करते हैं as a captain. Best average as a captain in at least 20 wins batting average. अगर आप देखें बैटिंग एवरेज एज कैप्टन कि मैच कम से कम 20 बार भारत जीता है तो बैटिंग एवरेज Virat Kohli का क्या है? Virat Kohli का एवरेज सबसे बेस्ट है 91 का। छियासठ मैच हैं एज कैप्टन जब वो जीते हैं और उनका बैटिंग एवरेज 91, 20 से ज़्यादा मैच अगर जीते। उनके पीछे जो अगले आते हैं वो ए बी डिविलियर्स हैं 79.78। गैप देख रहे हैं कितना बड़ा है। At least 20 wins while chasing, ठीक है, जब चेज होते हैं तो बैटिंग एवरेज क्या है इनका? बैटिंग एवरेज Virat Kohli का वाइल चेजिंग और भारत जीती है कम से कम 20 मैच, तो 36 मैच भारत को एक सौ पंद्रह दशमलव नौ, one hundred and fifteen point nine इनका एवरेज है while chasing and wins at least 20 wins अगर आप देखें तो आप किसी भी फॉर्मेट में ले लीजिए, बैटिंग फर्स्ट, फील्डिंग फर्स्ट, कैसे भी आप देखें, Virat Kohli हर मानक में टिक मार्क होते हैं। एज कैप्टन टी ट्वेंटीज इनका स्ट्राइक रेट 140.55 है। एज कैप जब वो कैप्टन नहीं है तो इनका एवरेज बेहतर है एट 56.69, बट स्ट्राइक रेट गिर जाता है 136.35 पे। ये टी ट्वेंटीज का मानक है। अब रिजल्ट्स की देखते हैं। टेस्ट मैच में बतौर प्लेयर Virat Kohli का विन रेशियो है तिरपन प्रतिशत। अगर ड्रॉज को भी इंक्लूड करें तो उनका प्रतिशत इंक्रीज हो जाता है इकहत्तर प्रतिशत। भारत ने 25 टेस्ट जीते हैं, 9 टेस्ट ड्रॉ किए हैं। Out of the 108 test when Virat Kohli has scored 50 और मोर इन अ मैच। तो भारत ने अगर Virat Kohli ने 50 से ज़्यादा रन बनाए किसी टेस्ट मैच में तो ऐसा अमूमन 108 टेस्ट में से 25 टेस्ट भारत जीता है और 9 टेस्ट भारत ने ड्रॉ किए हैं। ये इनका ओवरऑल रिकॉर्ड है टेस्ट cricket में। ओडीआईज में बतौर प्लेयर Virat Kohli का विन रेशियो है इकसठ प्रतिशत और अगर टाइज इंक्लूड करें तो वो परसेंटेज बासठ प्रतिशत हो जाता है। भारत ने छिहत्तर ओडीआई जीते हैं जब Virat Kohli ने 50 से ज़्यादा बनाए, 50 या 50 से ज़्यादा किसी मैच में बनाए, छिहत्तर ओडीआई ऐसे जीते हैं। उनको रन चेज मास्टर कहा जाता है कि Kohli को चेज करने में मज़ा आता है। इनकी सेकंड इनिंग्स की जो इन्हें स्कोरिंग रेट है वो फर्स्ट इनिंग से कई बेहतर है। उनका एवरेज सेकंड इनिंग्स में ओडीआईज में बैटिंग सेकंड 64.83 है, जबकि बैटिंग फर्स्ट 50.3 है। तो आप देख रहे हैं गैप।
फिर ये एवरेज जहां भारत का सक्सेसफुल रन चेज हुआ है, जब जब भारत ने सक्सेसफुल रन चेज किया है, Virat Kohli का एवरेज है नब्बे दशमलव चार छह। इनके चौवालीस फिफ्टी प्लस स्कोर्स हैं in successful run chases against thirty two when India won batting first. इनका average is in the thirties. जब Virat Kohli तीस से ज़्यादा रन नहीं बनाते या तीस से चालीस के बीच में आउट हो जाते हैं, भारत अमूमन हारता है। तो भारत के लॉस में Virat Kohli का खराब परफॉर्मेंस सीधा एक प्रोपोर्शन दिखा रहे हैं, आंकड़े, स्टैटिस्टिक्स ये दिखा रहे हैं बात को आपके सामने। अब टी ट्वेंटीज में इनको पंद्रह प्लेयर ऑफ द मैच मिले हैं, जो कि हाईएस्ट ओवरऑल है। सात player of the series awards मिले हैं। भारत ने अड़तीस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल जीते हैं जब Virat Kohli ने तीस से या ज़्यादा रन बनाए हैं। वैसे ही ओडीआईज में जैसा इनका सेकंड इनिंग्स एवरेज सेंसेशनल है, वैसे ही टी ट्वेंटी में इनका ओडी सेकंड इनिंग्स एवरेज तिहत्तर दशमलव चार चार है compare to forty one point three two while batting first. और जब जब भारत ने सक्सेसफुली रन चेज किया है तो 90.05 है, 90.05 इनका एवरेज है। तो आप सोच सकते हैं कि कैसे, किस तरह से Virat Kohli ने अपने परफॉर्मेंस से भारत का परचम लहराया है, भारत के स्टैचर को इंटरनेशनल cricket में बढ़ाया है और लीडरशिप स्टैंडिंग्स में ओडीआई, टी ट्वेंटी और टेस्ट रैंकिंग्स में भारत को ऊपर पहुंचाने में बल्ले से काम किया है, सिर्फ बतौर कप्तान बनकर नहीं। दस man of the series awards ODI में, third highest overall and the second highest Indian. ठीक है, thirty eight player of the match awards, third highest overall and second highest Indian. इनसे बेहतर करने वाले दो खिलाड़ी हैं, सनत जयसूर्या, सचिन तेंदुलकर। तो जो थर्ड हाईएस्ट है दोनों में, वो उनसे आगे दो ही खिलाड़ी हैं, वो दो हैं सनत जयसूर्या और सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर नंबर वन, सनत जयसूर्या नंबर टू, फिर उसके बाद आते हैं Virat Kohli. ओवरऑल जितने रन इन्होंने स्कोर किए जब टीम की जीत होती है तो Virat Kohli ranks third amongst all time players. तो रिकी पॉन्ट, सचिन तेंदुलकर ने 11,000 रन बनाए हैं, 11,157 रन बनाए हैं जब भारत की जीत हुई है। रिकी पॉन्टिंग ने 10,726 रन बनाए हैं, Virat Kohli ने 9,209 रन बनाए हैं। लेकिन एक बात बताऊं, इन्होंने ये रन जो बनाए हैं कम से कम 90 matches less than, sorry 70 matches less than Sachin Tendulkar, जबकि उनसे वो 2000 रन पीछे हैं। और रिकी पॉन्टिंग से कम से कम 98 मैचेस लेस, जबकि वो उनसे सिर्फ लेस देन सिर्फ 800 रन पीछे हैं, क्योंकि Virat Kohli ने 9209 रन एक सौ चौंसठ मैचेस में बनाए हैं, रिकी पॉन्टिंग ने दो सौ बासठ मैच खेले, तेंदुलकर ने दो सौ चौंतीस मैचेस खेले।
अब अगर आप इसकी इसकी बात करें कि हाईएस्ट एवरेज इन विन्स, यानी एटलीस्ट 50 विन्स अगर हुए हैं, Virat Kohli का एवरेज सबसे हाईएस्ट है। एक सौ चौंसठ मैचेस आउट ऑफ दैट 74.26, उनके पीछे महेंद्र सिंह धोनी आते हैं, 68.6 इनका एवरेज है, 202 wins, minimum 50 wins. Highest average while chasing at least 50 wins, Virat Kohli Dhoni से पीछे आते हैं। धोनी का एवरेज इसमें 102.71 है, Virat Kohli का 90.46 है। अगर आप रन गेटर्स की बात करें, टेस्ट वाइल चेजिंग, ठीक है, वाइल चेजिंग अगर रन स्कोर्ड वाइल चेजिंग अगर बनाए हैं, इसमें अगर आप देखें तो सचिन तेंदुलकर के बाद Virat Kohli हैं एट 5428 रन्स 93 मैचेस में। तेंदुलकर का नंबर है 5490 रन्स, तो करीब 62 रन्स का डिफरेंस है, लेकिन मैचेस का गैप आप देख रहे हैं 93 एंड 127। तो Virat Kohli का प्रोलिफिक रन स्कोरिंग कहीं ना कहीं आपको लगता है कि तेंदुलकर पॉन्टिंग से भी फास्ट इन्होंने रन स्कोर किए हैं, लेसर नंबर ऑफ मैचेस में मोर रन ये स्कोर कर रहे हैं। वैसे ही अगर आप देखें कि not out batting position number one to four, कौन से पोजीशन में बेस्ट वो खेलते हैं, नॉट आउट वन टू फोर में ये ऊपर नीचे होते रहे तो ये फोर पोजीशन यूजुअली खेलते हैं, टू थ्री फोर। तो उसमें Virat Kohli एक सौ चौवन मैचेस में ये चौंतीस बार नॉट आउट रहे हैं। ये सेकंड हाईएस्ट है आफ्टर बिहाइंड जैक्स कालिस, जो एक सौ उनासी मैचेस में छत्तीस बार नॉट आउट रहे हैं। और नॉट आउट वाइल चेजिंग में Virat Kohli सबसे ज्यादा कैरिंग द बैट 89 मैचेस में 30 बार वो नॉट आउट रहे हैं। जब जब भारत की जीत भी हुई, भारत ने अच्छा खेला भी है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि 89 मैचेस में 30 बार वो नॉट आउट रहे हैं। तो when he carries the bat अमूमन India does very very well. Scores of 50 और मोर इन विन्स, Virat Kohli ने Virat Kohli ने छिहत्तर छिहत्तर बार 50 प्लस स्कोर्स बनाए हैं। एक सौ चौंसठ मैच भारत जीता है, उसमें छिहत्तर बार Virat Kohli ने छिहत्तर बार 50 प्लस स्कोर्स बनाए। तेंदुलकर दो सौ चौंतीस, रिकी पॉन्टिंग दो सौ बासठ, ये उनके ऊपर हैं, जहां उन्होंने रिकी पॉन्टिंग ने चौरानवे बार 50 प्लस स्कोर्स बनाए हैं और रिकी पॉन्टिंग सॉरी सचिन तेंदुलकर ने बानवे बार बनाए हैं। तो ये नंबर्स अगर आप देखें तो ऑल टाइम ग्रेट्स के लिस्ट में behind Tendulkar, Ricky Ponting, Jayasuriya, that's where Virat Kohli is from the all time greats. Prolific run scoring, strike rate में कहीं कुछ एक जो जगह जो है वहाँ ए बी डिविलियर्स इनसे आगे हैं और एक जगह धोनी आगे हैं, वरना टॉप थ्री में हमेशा Virat Kohli शामिल हैं। किसी भी मानक पे आप देखें, जब उनकी टीम जीती है, जब उनकी टीम ने परफॉर्म किया है, Virat Kohli is there.
और वो भी पिछले आठ दस सालों के अंदर अगर आप देखें, 2010 के बाद की cricket में आप देखें तो Virat Kohli इसमें शुमार होते हैं। टी ट्वेंटीज़ में भी कुछ ऐसा ही नज़ारा है कि टॉप थ्री में Virat Kohli हैं। Run scored when a team win second highest हैं। He is the highest scorer in T twenty internationals. चार हज़ार आठ रन इन्होंने बनाए हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में, ये अभी भी हाईएस्ट स्कोर है। इन्होंने सबसे ज़्यादा हाफ सेंचुरीज इनके करियर में बनाए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में अड़तीस। पंद्रह player of the match highest overall हैं, सात player of the series highest overall हैं। और इन इन आंकड़ों को अगर मैं देखूं तो कोई ऐसी जगह नहीं है जहां Virat Kohli सबसे नीचे आते हैं। एक है कि highest average in wins while chasing in at least ten wins, वहां पर Virat Kohli आए हैं, लेकिन टॉप थ्री, वन टू थ्री जो ओपनिंग बैटर्स हैं वन टू थ्री में, उसमें टॉप टॉप ऑर्डर में Virat Kohli एक ही बाकी हैं, बाकी सब जो है मिडिल और लोअर लेवल ऑर्डर्स हैं। अगर आप देखें टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में, टी ट्वेंटी में, टी ट्वेंटी में highest average in wins at least ten wins में भी Virat Kohli तीसरे नंबर पे हैं, behind Rilee Rossouw and Mohammad Rizwan. तो अगर आप किसी भी लेवल पे देखें तो Virat Kohli कहीं पर भी आपको पीछे नहीं दिखेंगे, कमजोर नहीं दिखेंगे। तो क्या इस प्लेयर को थोड़ा सा और चांस देने की ज़रूरत नहीं है? क्या एक दो तीन परफॉर्मेंसेस के पीछे इनके करियर को इनको राइट ऑफ करना ठीक है? जिस तरह से इन पर प्रेशर बनाया जा रहा था, बावजूद इसके कि इन्होंने टी ट्वेंटीज़ में रन बनाए, आईपीएल में भी रन बना रहे थे, फिर इनका बल्ला जब भी नहीं चलता ये मेहनत करते हैं। टेस्ट cricket में भी तीस, चालीस, चवालीस, पचास के स्कोर तो ये बना ही रहे थे। ओडीआईज में हाल में इन्होंने दो शतक भी जड़े थे और टी ट्वेंटी में भी शतक जड़ दिया था और, और यहाँ पर भी इन्होंने रन बनाए। तो क्या कहीं पर भी आपको ऐसा लगता है कि Virat Kohli को कम आंकना चाहिए या कहना चाहिए कि ही is past his prime? ऐसा नहीं लगता है। फॉर्म हर किसी का डिप होता है, लेकिन ये क्लास जो है ना परमानेंट है। और जाते जाते एक बात मैं आपको बताता हूँ, ये आंकड़ा आप चेक कीजिए, बंसल शाह हमारे स्टैटिस्टिशियन ने ये सारे आंकड़े कंपाइल किए हैं, पर जाते जाते मैं आपको बता दूं, Virat Kohli ने कितने percentage of his career runs singles और टूज और थ्रीज में स्कोर किए हैं और कितने बाउंड्रीज में स्कोर किए हैं, फोर्स एंड सिक्सेस। यह आंकड़ा बहुत चौंकाने वाला है और मैं आपको एक हिंट देता हूं कि more than fifty percent of his runs इन्होंने दौड़ के निकाले हैं अक्रॉस फॉर्मेट्स। तो आप सोचिए कि इस व्यक्ति में कितनी क्षमता है, कितना स्टेमिना है और ये कितनी मेहनत करता है कि अपने आप को इस तरीके से फिट रखे कि टेस्ट मैच के पांचों दिन भी ये दौड़ लगाने को तैयार है, दो दिन पूरा दौड़ लगा लगा के रन लेने को तैयार है। टी ट्वेंटी और ओडीआई जैसी हाई इंटेंसिटी में भी और हर कंडीशन में ये दौड़ दौड़ के रन लेने को तैयार है। एक अलग लेवल ऑफ डेडिकेशन चाहिए होता है इसके लिए। आप हफ्ते में दो दिन दौड़ लगा के देखिए, पंद्रह मिनट के लिए, पूरे दिन दौड़ने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ी होगी। इसलिए इस व्यक्ति के लिए थोड़ा सा टाइम बनता है, रिस्पेक्ट बनता है और ऑफ कोर्स एक्नॉलेजमेंट बनता है। बहुत कम बनते हैं जैसे Virat Kohli. नमस्ते। फास्टेस्ट cricket स्कोर अपडेट्स
या सबसे डिटेल्ड स्टैट्स
cricket के अंदर बाहर की खबरें, सबसे एक्यूरेट एनालिसिस।
या हेल्दी डिबेट्स,
या फैंस का क्रेज,
सबके लिए एक ही प्लेटफॉर्म।
क्योंकि cricket मतलब CricketNext.